कि बढ़ेगा बढ़ेगा विट अतलब ही नहीं है इसका यह पूरे तीन महीने ऐसी रहना है में कर ले कोई रास्ता नहीं है थे कहराब ओजादी है तो क्यों डॉंक तर नहीं आपाता है डॉंक तर नहीं मिलता है उत्रप्रदेश के मुरादाबाद में भारी बारिश की कारण सडकों पर बान का पानी आ गया है सडके तालाब बन गई हैं और ग्राम मिडों को कई समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है इस बीच लोगों को अपनी जवान को जोखिम में डाल कर बाहर आना जवाना पड़ रहा है इस कड़ी में मुरादाबाद के जीए मनुच कुमार सिंग ने कहा कि हमारी टीम में सक्रिये हैं और हम इस्तिती पर नजर बनाए हुए रखे हैं सभी परिषान है तो चार भी रास्ता बंद है तो परिषान तो है यह सब इंहां पर यह है भूद कर भीज़े रहा है इस पड़ीव के लोग पानी में निकल के जा रहा है हैं सब दूडूटी वाले किसान तो कुछ नहीं पता पानी कब तक बढ़े कब तो अब तो बढ़े गई बढ़ेगा अब यह उतरने का तो कोई मतलब यहां पर मुखेता जो हमारी दो नदिया है राम गंगा और कोसी उसमें वाटर लेवल बढ़ता है तो फ्लेड लाइक से चुशन बनता है अब आदी में बहुत ज्यादा भी पानी भुसने के कोई शिकायत नहीं है खेतों में पानी है कोज़गा पर सडकों पर पानी आ गया ह से हमारी टीमें लगातार एक्टेव हैं हमारी लोगों ने आपने 20 अधाल डा फ्क you Church हमरे हमारी एक्टेव हैं यहां पर पुलिस और राधस्वु सभी कि साइंट्स टीमें वहां पर कख़र रही हैं उर लगातार मौके पे नजर बनाए हुए है इसके stopped जहां जहां पर ऐसा हमें लग रहा है कि गाउं के लोगों को सब्सक्राइब सब्सक्राइब जिसे कि किसी प्रकार की कोई समस्या ना है दवाईयों की किट भी हम बाट रहें कि कोई वाटर बॉर्ण डिसीज़ ना हो जहां तक फसल का सवाल है अभी हम लोगा जो आख लेन वह यह हैं कि मुख्यता जहां जहां पर गन्ना लगा हुआ है वह वह वाटर लॉग्ड है वह वाटर लॉगिंग से बहुत जादा नुकसान वैसे नहीं होता है लेकिन फिर भी हम लगाता है नजर रखे हुए हैं कि अगर कोई क्रॉप डैमेज होगा तो इसका तत्काल एसस्मेंट करके जैसा कि साशन की निर्टेशन हम लोग उसको अपलोड कराएंगा और किसानों को दो नहीं है कि अधिक है इसमें एक हमारी मुख्य मार गया उस पे थोड़ा से उसमें च्छोडी सी ज्यादा उसमें खराब है तो उसमें लगातार उस पे काम चल रहा है लेकिन पिछले कुछ दिनों से क्योंकि लगातार बांश हो रही थी तो में मुसली उसको मोटरीवल आने काम प्यास कर रहे थे अभी वारिश रुकी है अब हम लोग उसमें काम तेजी से आगे बढ़ाएंगे और कोशिश करेंगे कि उसमें काम जल्दी से जल्दी हो जाए लोगों को आगे दिक्कत ना हो इसके साथ ही साथ कुछ करामीन की वी एक हमारा गाउं है वहां पे रोड पे पानी आ गया था उससे फोर वीलर के आने जाने में दिक्कत हो जी तो उसको भी अभी वारिश कम होई तो हम दो उसको रिस्टोर परने का काम कर रहे हैं इसी तरह की तमाम खबर और अन्य अपडेट्स के लिए बने रहे हमार साथ और देखते रहे पंजाब केसरी रॉट कॉम